हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज है हमारे पास बी ए फर्स्ट ईयर 2020 के एजुकेशन का सेकंड पेपर और आज हम करेंगे इसका रिव्यू और देखेंगे किस टाइप से क्वेश्चंस आए थे बोर्ड एग्ज़ाम में, यानी कि बीए के एग्ज़ाम में, और किस टाइप से अगली बार आएंगे। तो बस चलिए इस हम पेपर को शुरू करते हैं, इसके रिव्यू को शुरू करते हैं हम पहले नंबर के क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता के पश्चात पहला शिक्षा आयोग था। चार ऑप्शंस हैं इसमें, आपको सभी मतलब कि वो एम आर सीट मिलेंगी। जो ऑप्शन सही रहेगा उस पर आपको एम आर सीट में गोला करना है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना हुई, कब हुई, उस पर आपको टिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट आप देख सकते हैं मुदालियर आयोग को जाना जाता है, यहाँ से मुदालियर आयोग को जाना जाता है। फिर नेक्स्ट, माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन हुआ था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा, महात्मा गांधी की बेसिक शिक्षा असफल क्यों हुई। फिर इसके बाद नेक्स्ट छठवां, शिक्षा आयोग के अध्यक्ष थे, उच्च शिक्षा के अध्यक्ष थे। फिर नेक्स्ट इधर है शिक्षा नीति, राष्ट्रीय शिक्षा नीति की समीक्षा कब हुई। फिर जनार्दन रेड्डी समिति का गठन कब हुआ। फिर नेक्स्ट, इंदिरा गांधी खुला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। फिर नेक्स्ट, इंदिरा इंदिरा गांधी खुला विश्वविद्यालय का मुख्यालय स्थापित है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर हम, सर चार्ल्स वुड था। फिर पश्चिमी देशों में पूर्व प्राथमिक शिक्षा का प्रारंभ किया था। फिर शिक्षा के राष्ट्रीयकरण का अर्थ है। फिर डी स्कूलिंग सोसाइटी के लेखक हैं। फिर नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद N C E R T की स्थापना कब हुई। फिर नेक्स्ट, अरविंद आश्रम स्थापित है। फिर सत्रहवां नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ उन्नीस सौ छाछठ के प्रतिवेदन का शीर्षक था। फिर नेक्स्ट अठारहवां क्वेश्चन, शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ उन्नीस सौ छाछठ को जाना जाता है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन हमें नेक्स्ट पेज पर मिलेगा, देखते हैं विश्वविद्यालय स्तर पर कौन सी समस्या विवादग्रस्त है। फिर ऑपरेशन ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का उद्देश्य है। फिर वैदिक काल में शिक्षा दी जाती थी। बौद्ध काल में शिक्षा का माध्यम था। इसके बाद नेक्स्ट, मुदालियर आयोग संबंधित था। बौद्ध काल में उच्च शिक्षा अवधि थी। फिर मुस्लिम काल उच्च शिक्षा दी जाती थी। फिर नेक्स्ट, बहुउद्देशीय विद्यालयों का सुझाव दिया था। फिर नेक्स्ट देखते हैं, विश्वविद्यालय का प्रथम, विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय था। नेक्स्ट, अखिल भारतीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की स्थापना का सुझाव दिया था। फिर भारत में वैदिक काल का प्रारंभ हुआ। फिर निम्नलिखित में से कौन सी बौद्ध युग की विशेषता नहीं, इसकी विशेषता नहीं है। फिर नेक्स्ट, बालक एवं बालिकाओं को समान शिक्षा का, शिक्षा प्रारंभ हुआ। फिर बत्तीसवां, शाहजहां ने किस मुस्लिम शिक्षा केंद्र को सिराजे ए हिंद कहा था या स्थित है। फिर नेक्स्ट तैंतीसवां, मुस्लिम शिक्षा की मुख्य विशेषता थी। फिर नेक्स्ट, मैकाले की पाश्चात्यवादी शिक्षा नीति आधारित थी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट पेज पर अपने। शिक्षा नीति अठारह सौ चौवन की घोषणा हुई। गोखले बिल शिक्षा के स्तर से संबंधित था। फिर वर्धा योजना के अध्यक्ष थे। शिक्षा को भारतीय संविधान की समवर्ती सूची में किस वर्ष सम्मिलित किया गया? शिक्षा आयोग का कार्य क्षेत्र था। वरिष्ठ विश्वविद्यालय का सुझाव दिया था। वनस्थली विद्यापीठ स्थापित है। भारत में पूर्व प्राथमिक शिक्षा का प्रारंभ किया था। भारत में खुला विश्वविद्यालय कब स्थापित हुआ? वैदिक काल का मुख्य उद्देश्य था। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं यहाँ पर जो आपके काम आ सकते हैं। प्राथमिक शिक्षा के लिए अलग से प्राथमिक शिक्षा विभाग खोला जाए, यह सुझाव था। नेक्स्ट, कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग को जाना जाता था, जाना जाता है। फिर नेक्स्ट, बौद्ध काल में शिक्षा आरंभ करने के संस्कार को कहा जाता है। फिर नेक्स्ट, स्वास्थ्य पद, स्वाध्याय पद्धति का प्रारंभ हुआ था। फिर नेक्स्ट, मुस्लिम शिक्षा के का मुख्य उद्देश्य था। फिर नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट पेज पर हमें मिलेगा। इधर उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में भारत की साक्षरता थी। फिर नेक्स्ट, अठारह सौ चौवन में सहायता अनुदान दिया गया। फिर नेक्स्ट, मुस्लिम शिक्षा की कमी थी। फिर नेक्स्ट, सर चार्ल्स वुड की शिक्षा नीति, सर चार्ल्स वुड ने शिक्षा नीति की घोषणा की। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दस प्लस दो प्लस तीन शैक्षिक संरचना को प्रस्तावित किया किया। फिर पचपनवा, वर्धा योजना संबंधित थी। छप्पनवा, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना हुई। फिर सत्तावनवा, ग्रामीण विश्वविद्यालय का सुझाव दिया था। अट्ठावनवा, भारत सरकार ने शिक्षा आयोग की नियुक्ति की थी।
अगला क्वेश्चन नेक्स्ट पेज पर, शिक्षा आयोग के अध्यक्ष थे। फिर नेक्स्ट, सर्व शिक्षा अभियान संबंधित था है। फिर नेक्स्ट, भारतीय नीति शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी विभाजित है। फिर नेक्स्ट, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के अध्यक्ष थे। फिर नेक्स्ट, शांति निकेतन स्थापित है। नेक्स्ट पेज पर देखते हैं सारे क्वेश्चंस। शांति निकेतन जाना जाता है। डॉक्टर मेरिया मॉन्टेसरी आई थी, भारत आई थी। भारतीय संविधान के किस धारा में चौदह वर्ष तक की आयु के सभी बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था है? नेक्स्ट, त्रिभाषा सूत्र को सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? उच्च शिक्षा की प्रमुख समस्या है। फिर नेक्स्ट, शिक्षा के शिक्षा के अध्ययन हेतु सुझाव दिया। नेक्स्ट, वैदिक काल में शिक्षा का मुख्य केंद्र था। नेक्स्ट, शिक्षा के नियंत्रण प्रारंभ हुआ। फिर नेक्स्ट, बौद्ध शिक्षा दी जाती थी। फिर सैडलर आयोग का संबंध था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इधर चौहत्तरवां, विश्वविद्यालय में विद्युत परिषद के गठन का सुझाव दिया था। माध्यमिक स्तर पर पर्दा विद्यालयों का सुझाव दिया था। वैदिक काल में शिक्षा का माध्यम था। फिर नालंदा विश्वविद्यालय स्थापित था। फिर मुस्लिम शिक्षा प्रणाली में बिस्मिल्लाह खानी प्रारंभ होती थी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन अगले पेज पर देखते हैं। जी, जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम डीपीईपी की शुरुआत हुई थी। फिर अपव्यय एवं अवरोधन की समस्या मुख्य रूप से संबंधित है। फिर उच्च शिक्षा संस्थाओं में राष्ट्रीय सेवा का प्रारंभ हुआ था। फिर नवोदय शिक्षा खोलने का सुझाव दिया था। फिर भारत में संस्कृत विश्वविद्यालय स्थापना की स्थापना किसने की? सारे ऑप्शंस आपके सामने हैं जो आपको सही लगे टिक करना है। नेक्स्ट, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रवेश कब हुआ? फिर शिक्षण संस्थाओं को आर्थिक सहायता प्रारंभ हुई। भारत में सर्वप्रथम कौन सी ईसाई मिशनरियाँ आई थी? फिर 1813 में एडी चार्टर की मुख्य विशेषता थी भारतीय भाषाओं को, और फिर अच्छा ऑप्शन है। फिर ईस्ट इंडिया कंपनी एक क्या थी? व्यापारिक संस्था थी। फिर नेक्स्ट, वार चार्टर का पुनरावर्तन होना था होना था। फिर मैकाले को भारत भेजा गया था।
ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चंस आपको इस पेपर में मिल जाएंगे जिन्हें आप देख सकते हैं और अपने आने वाले 2021, 2022 आदि एग्ज़ामों में बहुत बहुत सारी मदद पा सकते हैं। फ़िलहाल इस वीडियो में यही क्वेश्चंस थे। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो करना लाइक, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो मैं मिलूँगा आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.